सभी का एक बार स्वागत है। तो चलिए start. A B C can together do a job nine days, मतलब तीनों मिलके ए बी और सी तीनों मिलके किसी काम को नाइन डेज में कर लेते हैं, कर सकते हैं। फिर C alone can do the do the same job in thirty six day, C अकेले इसको छत्तीस दिन में कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ से टोटल वर्क निकालेंगे, हम एलसीएम लेंगे। एलसीएम लेंगे तो यहाँ से कितना आ जाएगा एलसीएम थर्टी सिक्स। तो ये टोटल वर्क है थर्टी सिक्स, ए बी सी तीनों मिलके नाइन डेज लग रहे हैं। तो एक दिन में कितना बनाएंगे थर्टी सिक्स में आप नाइन से डिवीजन लेंगे तो फोर यूनिट पर डे। इसी तरह आप सिर्फ सी का निकालिए तो थर्टी सिक्स में थर्टी सिक्स से डिवीजन लिया तो एक यूनिट पर डे। मीन्स तो देखिए यहाँ से हम ये कह सकते हैं A plus B plus C ये तीनों मिलके एक दिन का बोल रहे हैं कितना बना रहा है चार यूनिट, ठीक है। और इसमें से सी कितना बना दे रहा है, सी का कंट्रीब्यूशन एक यूनिट है। तो यहाँ से हम ए प्लस बी का हम निकाल सकते हैं कि ये दोनों मिलके थ्री यूनिट पर डे ये बनाएंगे। और आपको फाइंड आउट करना है, क्या करना है कि ए बी दोनों मिलके इस काम का फिफ्टी परसेंट कितने दिन में कर सकते हैं। तो देखिए टोटल वर्क है छत्तीस, छत्तीस का फिफ्टी परसेंट करना है तो वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना आ जाएगा अठारह यूनिट हमारा ये काम हो गया। क्योंकि यहाँ फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन में आपको गिवन है कि काम वर्किंग ही करना है फिफ्टी परसेंट। तो ये फिफ्टी परसेंट जो अठारह आ गया है ये कितने दिनों में ए और बी के द्वारा किया जाएगा। तो देखिए ए और बी दोनों मिलके एक दिन में तीन यूनिट, तो अठारह यूनिट कितना दिन में करेगा, अठारह में आप थ्री से डिवीजन कीजिएगा तो ये सिक्स डेज में ए और बी के द्वारा काम कंप्लीट कर लिया जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए Muskan can do do a piece of work in ten hours. देखिए मुस्कान है, मुस्कान कोई काम को दस घंटा में कर सकती है, टेन आवर्स में। फिर if he joined by Jayanti who is fifty percent more efficient. तो देखिए ये मुस्कान है, यहाँ जयंती को हम जे से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो देखिए मुस्कान हम मान लेते हैं हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट है, हंड्रेड परसेंट, तो क्या जयंती फिफ्टी परसेंट मोर है, तो हंड्रेड में आप फिफ्टी परसेंट और ऐड कर दीजिएगा तो वन हंड्रेड फिफ्टी परसेंट हो जाएगा जयंती का। तो आप इसे सिंप्लीफाई कीजिएगा तो ये टू और थ्री मीन्स, तो देखिए टू थ्री आपको क्या निकल के आ गया, ये टू थ्री इसका इफिशियंसी मतलब क्षमता है एक दिन का काम, एक दिन बोलिए एक घंटा का काम करने का। मतलब मुस्कान एक घंटे में दो यूनिट बनाएगी तो जयंती एक घंटे में तीन यूनिट बनाएंगी। तो देखिए मुस्कान एक घंटे में दो यूनिट बनाएगी और टोटल ये दस घंटा तक काम की है, तो दस घंटा में कितना बना देगी, दस दूना टेन इंटू टू। अब टेन इंटू टू कीजिएगा तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी। ये ट्वेंटी क्या है, ये ट्वेंटी आपका यहाँ से टोटल वर्क हो जाएगा। टोटल वर्क क्या हो जाएगा ten into two means twenty आपका ये टोटल वर्क ही हो गया। तो आपको यहाँ से फाइंड आउट करना है कि what time will be they together finish the job. अब देखिए टोटल वर्क आपका ट्वेंटी आ गया है और जयंती और मुस्क क्या मनसुख, सॉरी मुस्कान नहीं मनसुख। तो देखिए दोनों मिलके मनसुख दो और जयंती तीन, ये दोनों मिलके कितना करेगी, पाँच यूनिट। टोटल वर्क हमारा कितना, ट्वेंटी। तो आप ट्वेंटी में फाइव से डिवीजन कीजिएगा तो दोनों मिलके ये काम को फोर डेज में फिनिश कर देगी। तो यहाँ से आंसर निकल के आ गया आंसर। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए A B C together can finish a task in twelve days. A plus B plus C, ये तीनों मिलके ट्वेल्व डेज में फिनिश कर रहे हैं। फिर आगे आपको गिवन है कि A is twice as productive of B, मतलब ए दुगना है, मतलब बी अगर एक यूनिट बनाएगा तो ए दो यूनिट बनाएगा। फिर आगे आपको यहाँ क्वेश्चन में है कि C can alone can do a task in thirty six days. C अकेले इस काम को कितने दिन में कर सकते हैं, थर्टी सिक्स डे में, दिन में कर सकते हैं। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, दोनों का यहाँ से एलसीएम लेंगे, जो हमारा टोटल वर्क आ जाएगा। टोटल वर्क एलसीएम कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स। मीन्स तो देखिए टोटल वर्क है थर्टी सिक्स, ए बी सी बारह दिन कर रहे हैं तो एक दिन में कितना होगा, थ्री यूनिट, मतलब थर्टी सिक्स में आप ट्वेल्व से डिवीजन देगा तो थर्टी थ्री आएगा। और इसी तरह सी का निकल जाएगा तो एक यूनिट। तो देखिए A plus B plus C ये तीनों मिलके कितना कर रहे थे, तीन यूनिट, तीन यूनिट। अब सी का तो आपको यहाँ एक यूनिट निकला हुआ है, तो ए प्लस बी मिलके कितना करेंगे एक दिन में, आप सी एक है तो माइनस कर दीजिएगा तो दो यूनिट, दो यूनिट आपको ए और बी के द्वारा काम किया जाएगा। तो आपको यहाँ क्वेश्चन में फाइंड आउट करना है कि सी चला जाता है, मतलब सी के द्वारा इसमें कोई इसका कंट्रीब्यूशन नहीं है, सी चला जाता है, सिर्फ ए और बी मिलके इस काम को कितने दिन में फिनिश कर सकते हैं। तो देखिए ए और बी दोनों मिलके कितना दो यूनिट बना रहे हैं, ठीक है। और टोटल वर्क आपका क्या है, सी का कोई कंट्रीब्यूशन है जो कि तीनों मिलके तीन यूनिट था, सी का कंट्रीब्यूशन खत्म कर दीजिए तो आपको ए बी मिलके दो यूनिट बनाएगा। और टोटल वर्क कितना है, छत सॉरी टोटल वर्क कितना है, थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स में आप ए और बी दो यूनिट से कर रहा है तो दो से डिवीजन कीजिएगा तो यहाँ अठारह दिन में दोनों मिलके काम कंप्लीट कर लिया जाएगा। और देखिए और यहाँ क्या था आपको क्वेश्चन में डेटा गिवन था A is to productivity of B, तो आप ये मानिए कि अब ए और बी, ए दुगना है बी से, तो कुछ भी हो दुगना हो चाहे तिगुना हो, लेकिन दोनों मिलके तो एक दिन में दो ही यूनिट बनाएंगे ना, इससे ज़्यादा तो नहीं बनाएंगे। तो इसी कारण आपको यहाँ कैलकुलेशन में इसका कोई ज़रूरत नहीं पड़ा, डायरेक्ट इसकी कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ा, डायरेक्ट आप यहाँ से दो से डिवीजन दे दिया तो एटीन डेज निकल के आंसर आ जाएगा। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए P and Q can do a project in 150 and 100 respectively. P किसी प्रोजेक्ट को डेढ़ सौ दिन में करता है और Q इसी प्रोजेक्ट को 100 डेज में करता है। तो in how many days they complete 60% of project if they, मतलब दोनों मिलके 60% ऑफ द इस प्रोजेक्ट को कितने दिन में कंप्लीट करेंगे। तो देखिए दोनों मिलकर है तो सबसे पहले यहाँ दोनों का आप एलसीएम लीजिएगा, दोनों का एलसीएम ये हमारे टोटल वर्क के बराबर हो जाएगा। ये कितना आ जाएगा एलसीएम 300 मीन्स। तो देखिए बी को ए पी को डेढ़ सौ लगते हैं दिन, एक दिन में कितना करेंगे दो यूनिट, तीन सौ में आप डेढ़ सौ से डिवीजन कीजिएगा दो आ जाएगा। इसी तरह क्यू का कितना आ जाएगा तीन। अब दोनों मिलके बोला पी प्लस की दोनों को ऐड कर दिए तो तीन दो पाँच, मतलब पाँच यूनिट दोनों के द्वारा एक दिन में काम किया जाएगा। लेकिन ये आपको जो टोटल वर्क है तीन सौ, लेकिन इसका सिक्सटी परसेंट निकालना है। तो तीन सौ का आप सिक्सटी परसेंट कीजिएगा तो थ्री अपॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कीजिएगा, मीन्स एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी यूनिट इतना आपको काम ये दोनों के द्वारा कितने दिनों में किया जाएगा मिलके। तो आप एक सौ अस्सी यूनिट काम है और दोनों मिलके पाँच यूनिट कर रहा है एक दिन में, तो पाँच से आप डिवीजन दे दीजिए तो ये कितना आ जाएगा थर्टी सिक्स डेज में दोनों मिलके काम को फिनिश कर देगा। यहाँ से आंसर निकल के आ गया। तो चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए Renu can do a work in fifteen days. Renu किसी काम को पंद्रह दिन में कर सकती है, fifteen days. Renu and Meenu together can do same work in ten days. Renu plus Meenu दोनों मिलके इसी काम को टेन डेज में कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको फाइंड आउट करना है कि दोनों को मतलब इफ दे गॉट छः सौ रुपया टोटल काम को छः सौ रुपया मिला, मिला है, तो रेनू और मीनू का आपका उसमें शेयर बताना है कि रेनू को कितना मिला और मीनू का क्या मिला। तो देखिए सबसे पहले आपको शेयर निकालने के लिए सबसे पहले आपको इंडिविजुअल आपको उसकी एफिशिएंसी निकालना पड़ेगा कि एक कितना काम रेनू के द्वारा किया जा रहा है एक दिन में, कितना काम मीनू के द्वारा किया जा रहा है। तो देखिए यहाँ सबसे पहले अगर एफिशिएंसी निकालने के लिए सबसे पहले टोटल वर्क निकालिए। टोटल वर्क कैसे निकालेंगे, एलसीएम लेके, तो एलसीएम आप लीजिएगा तो यहाँ से क्या आ जाएगा थर्टी, तो मतलब यहाँ से ये टू आ जाएगा, थर्टी में फिफ्टीन से डिवीजन टू आ जाएगा और यहाँ थ्री आ जाएगा। मीन्स तो देखिए रीनू और मीनू मिलके कितना कर रहे हैं तीन, रीनू प्लस मीनू ये दोनों मिलके एक दिन में तीन यूनिट कर रहे हैं, और रीनू अकेले कितना कर रही है दो, ये दो कर करेगी अकेले, सॉरी ये दो करेगी और मीनू कितना बचेगा तीन है, तो दो में आप तीन में दो माइनस कीजिएगा तो एक। मीन्स तो देखिए दोनों का जो शेयर का जो डिवीजन है ना टू रेशियो वन में डिवीजन होगा छः सौ का। तो देखिए टू और टोटल कितना है दो एक तीन अपॉन छः सौ, तो ये किसका निकल के आ जाएगा, ये रेनू का निकल के आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा फोर हंड्रेड। और मीनू का आप सिक्स हंड्रेड में से फोर हंड्रेड माइनस कीजिएगा तो टू हंड्रेड इसका शेयर निकल के आ जाएगा।
यहाँ आंसर निकल गया। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए A B C can complete a work in ten, twelve, fifteen days respectively. तो देखिए ए किसी काम को दस दिन में, बी इसी काम को बारह दिन में, सी इसी काम को पंद्रह दिन में कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले आप इंडिविजुअल का टोटल वर्क से एफिशिएंसी निकाल लीजिए कि एक दिन में कितना कर रहा है। तो टोटल वर्क आप यहाँ निकालने का है, एलसीएम ले लीजिए। आप एलसीएम लीजिएगा तो एलसीएम कितना निकल के आ जाएगा, सिक्सटी। अब सिक्सटी निकल के आ गया, टोटल वर्क है साठ है, ए को दस दिन लग रहा है तो एक दिन में ये छः यूनिट बनाएगा, बी इसी तरह एक दिन में पाँच यूनिट बनाएगा, सी इसी तरह एक दिन में चार यूनिट बनाएगा। ये ए का है, बी का है, सी का है, एक दिन का है, इतना यूनिट पर डे है, ए बी इतना यूनिट पर डे है, पर डे है। आगे क्वेश्चन में आपको यहाँ गिवन है कि all three them start together, अब तीनों मिलके एक साथ स्टार्ट करते हैं बट आफ्टर टू डेज, मतलब दो दिन तक दोनों साथ, तीनों साथ किए हैं। तो देखिए तीनों मिलके दो दिन तक कितना यूनिट कर देंगे, ए प्लस सी, तीनों को आप ऐड कीजिए छः पाँच ग्यारह चार पंद्रह, मतलब पंद्रह यूनिट ये एक दिन में कर रहे हैं। और दो दिन में कितना करेंगे, इंटू टू कर दीजिए, तो ये दो दिन में कितना काम कर लिए, थर्टी। और टोटल वर्क आप कितना, साठ, साठ में से आप थर्टी आप माइनस कर दीजिएगा तो ये थर्टी आपको क्या निकल के आ जाएगा, ये आपको रिमेनिंग वर्क निकल जाएगा, निकल के आ जाएगा। अब इसके बाद क्या हो गया, ए जो है, ए का जो काम है, ये ए क्या हो गया, मतलब छोड़ के चला गया, ए का कोई काम नहीं है। फिर आगे कंटिन्यू कौन किया, बी और सी दोनों कंटिन्यू किया, लेकिन इसमें फिर भी कंडीशन और दे दिया कि बी भी है ना, काम को कंप्लीट होने से तीन दिन पहले, मतलब काम को कंप्लीट होने से तीन दिन पहले, तीन दिन पहले बी भी छोड़ दिया। मतलब हम ये कह सकते हैं ना कि लास्ट तीन दिन में सिर्फ सी काम किया, ठीक है, लास्ट तीन दिन में सिर्फ सी काम किया। तो देखिए सी एक दिन में कितना बना रहा है, चार, लास्ट तीन दिन में कितना बनाएगा, फोर इंटू थ्री कर दीजिए, तो ये कितना हो जाएगा, बारह यूनिट। तो ये बारह यूनिट ये कौन होगा, लास्ट तीन दिन में, और यहाँ दो दिन का काम हो चुका है, ये सी बनाया। तो देखिए रिमेनिंग वर्क आपका कितना है, थर्टी, थर्टी में से आप ट्वेल्व घटाइएगा तो यहाँ कितना आ जाएगा, अठारह। ये अठारह जो यूनिट जो काम आया ये ए और बी, सॉरी बी और सी मिलके किया। तो देखिए बी और सी मिलके, सॉरी बी एक दिन में पाँच यूनिट, सी एक दिन में चार, दोनों मिलके एक दिन में कितना करेंगे, नौ यूनिट। तो अठारह में से आप नौ से डिवीजन कीजिएगा तो यहाँ क्या निकल के आ जाएगा, दो दिन में।
ये दो दिन काम किए। तो यहाँ आपको फाइंड आउट करना how many days बाद टोटल वर्क कंप्लीटेड। तो देखिए पहले तो ए बी सी मिल के दो दिन तक काम किया टू, उसके बाद क्या हुआ लास्ट के तीन दिन, दिन में सिर्फ सी काम किया, तो यहाँ से तीन लिख लीजिए। और जो हमारा फिर अट्ठारह यूनिट बचा था वो जो बी सी मिला था, तो ये कितना दिन में कर रहा है, दो दिन में, तो यहाँ दो ऐड कर दीजिए। तो यहाँ से ये तीनों मिलके मतलब ये टोटल कंप्लीट टास्क है सेवन डेज में कंप्लीट कर लिया जाएगा। यहाँ से सेवन डेज आंसर निकल के आ गया। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए A B C together do a job in four days, मतलब ए बी सी तीनों मिलके किसी काम को फोर डेज में कर सकते हैं। इसी तरह ए और सी दोनों मिलके इसी काम को फोर पॉइंट फाइव डेज में कर सकते हैं। और बी और सी मिलके, बी और सी मिलके इसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं, ट्वेल्व डेज में कर सकते हैं। तो यहाँ क्या निकालना है कि सी इसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इंडिविजुअल एफिशिएंसी निकालने के लिए आप सबसे पहले टोटल वर्क निकालिएगा। टोटल वर्क से आपको क्या होगा, वहाँ से आपको इंडिविजुअल एफिशिएंसी निकल के आ जाएगी। तो टोटल वर्क निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एलसीएम लीजिए। आप फोर, फोर पॉइंट फाइव या ट्वेल्व का आप एलसीएम लीजिएगा तो आपको कितना निकल के आ जाएगा, थर्टी सिक्स। तब मीन्स तो देखिए ए बी सी चार दिन लग रहा है, टोटल छत्तीस यूनिट है, तो एक दिन में कितना बनाएगा, नौ यूनिट बना दिया जाएगा। इसी तरह ए और सी के द्वारा कितना एक दिन में बनाया जाएगा, आठ यूनिट। इसी तरह बी और सी का द्वारा एक दिन में कितना बनाया जाएगा, टोटल छत्तीस है, तो ट्वेल्व में डिवीजन कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा, थ्री यूनिट। मीन्स तो हम कह सकते हैं कि A plus B plus C ये तीनों मिलके, ए प्लस बी सी के तीनों मिलके ये जो ए प्लस सी है नाइन यूनिट बना रहे हैं। तो देखिए हमको क्या निकालना है, इंडिविजुअल एफिशिएंसी सी का। अब सी का निकालना है तो देखिए आप क्या कीजिए, ए और सी का यहाँ वैल्यू आपको आठ यूनिट गिवन है, तो ए और सी का वैल्यू आप पुट कीजिएगा तो यहाँ से बी का वैल्यू निकल के आ जाएगा वन। और इसी इक्वेशन में अब बी और सी का पुट कीजिएगा तो यहाँ से ए का निकल के आ जाएगा। देखिए बी और सी कितना है, तीन यूनिट, तो बी ए का कितना निकल के आ जाएगा, छः। तो देखिए बी का वन, ए का सिक्स, तो यहाँ सी का कितना निकलेगा, छः एक सात, नौ में से आप सात माइनस कीजिएगा टू, तो दो यूनिट एक सी के द्वारा एक दिन में काम किया जाएगा। टोटल वर्क कितना है, थर्टी सिक्स। थर्टी सिक्स में आप दो से डिवीजन कीजिएगा तो ये कितना निकल के आ जाएगा, एटीन डेज में सी अकेले इस काम को कंप्लीट कर लेगा। तो यहाँ।